Hello students, welcome to online classes of Shri Mahavir International School Kishangarh Renwal. बच्चों, आज हम अपना चौथा अध्याय पढ़ने जा रहे हैं और इसको हमने पहले आधा पढ़ भी लिया है, जिसमें हमने हमारी जो कवयित्री थी उनका परिचय हमने पढ़ा, उनका नाम इंदिरा परमार है। उसके बाद में जो विचार विमर्श के कुछ प्रश्न दिए हुए थे उन पे हमने विचार विमर्श किया और जो भी जीवन मूल्य दिया हुआ था, इस पाठ का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इस कविता का हमारे जीवन में क्या महत्व है, वो भी हम पढ़ चुके थे। इस पाठ का जो ये कविता है, इस कविता का महत्व, इस कविता का जो शीर्षक है उसका महत्व भी हमने जाना कि इसमें जो कवित्री है वो हमें यह कहना चाहती है कि अगर हम अपने जीवन में प्रत्येक दिन को एक विशेष दिन के रूप में मनाएं, विशेष दिन के रूप में अगर जानें और लगातार निरंतर प्रयास करें तो हमें अपने जीवन में जो हमारे जो सपने हैं वो हमारे साकार होंगे और हमें जो सफलता है वो अवश्य ही प्राप्त हो जाएगी। तो हमें अपने जीवन के प्रत्येक हिस्से को, प्रत्येक दिन को एक विशेष दिन के रूप में मनाना चाहिए। इतनी कविता हमने पढ़ ली थी। जो भी हमने कविता पढ़ी उस कविता का एक बार हम फिर से दोहराने करते हैं कि क्या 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 हमने पढ़ा था। आगे बढ़ने का मतलब है बिजली बांधो अब पाँव में, सब सबक सीखना चाहो सीखो बार बार अपनी भूलों से। मिलती नहीं कभी भी खुशबू सुंदर कागज़ के फूलों से, परिवर्तन लाना पड़ता है पहले खुद के ही स्वभाव में। यहाँ पर जो कवयित्री हैं इंदिरा परमार, वो हमें कहना चाहती है कि अगर हमें जीवन में सफल होना है तो जितनी भी परेशानियाँ हमारे जीवन में आ रही हैं उन सबको, उन सबसे जितनी भी जो परेशानियाँ हैं, जितनी भी असफलताएँ हैं, जितनी भी भूलें हैं, जितनी भी गलतियाँ हैं, उन सबसे हमें सीख लेनी चाहिए। कवयित्री यहाँ पर यह कहना चाहती है कि जीवन में असफलताओं से घबराकर हमें पीछे कभी भी नहीं हटना चाहिए और अपनी भूलों से, अपनी गलतियों से हमें बार बार सबक सीखना चाहिए। और बिजली की तरह, जिस प्रकार बिजली में शीघ्रता होती है, उसी बिजली की तरह शीघ्रता रख के हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। अगर हम अपनी भूलों को, अपनी गलतियों से सबक लेंगे, सबक उनसे सीखेंगे, तो हम अपने जीवन में अवश्य ही सफल हो जाएंगे।
मिलती नहीं कभी भी खुशबू सुंदर कागज़ के फूलों से, परिवर्तन लाना पड़ता है पहले खुद के ही स्वभाव में। ये सब कुछ हमने पढ़ लिया था कि कवयित्री यहाँ पर हमें जीवन में जो संघर्ष है उस संघर्ष का महत्व बता रही है कि संघर्ष ही जीवन होता है, संघर्ष के बिना जीवन नहीं होता और संघर्ष के बिना जीवन चल भी नहीं सकता। मनुष्य के जीवन में सुख और दुख, दुखों का जो संघर्ष है वो आता ही रहता है। जिस प्रकार कागज़ के यथार्थ कृत्रिम फूलों से कभी भी खुशबू उत्पन्न नहीं हो सकती, तो अगर हम अपने जीवन में कभी भी संघर्ष नहीं करेंगे तो हमें सफलता हासिल नहीं होगी। हमें अगर सफलता हासिल करनी है तो परिश्रम और मेहनत ही भी करनी होगी और अपने स्वभाव में भी हमें परिवर्तन लाना होगा। जो हमारी आदतें हैं उनमें हमें परिवर्तन लाना होगा, क्योंकि स्वभाव में जो परिवर्तन लाने का यहाँ पर अर्थ है वो ये है कि हमें जो अपनी आदतें हैं उनमें परिवर्तन लाना होगा। क्योंकि अगर हम अपनी आदतों में परिवर्तन नहीं लाएंगे तो हमारे स्वभाव में वो कभी भी नहीं आएगा। जो कुछ भी परिवर्तन लाना है हमें अपनी आदतों में ही लाना है, क्योंकि जो कुछ भी परिवर्तन होगा आदतों के कारण वो हमारे स्वभाव में आएगा और जब हमारा स्वभाव ही परिवर्तित हो जाएगा तो हमें सफलता उससे ही प्राप्त होगी। इतना हमने पढ़ा था और इससे आगे पढ़ते हैं हम आज। शब्द भंडार हमने देख लिए थे, मतलब यानी अर्थ, भूल यानी गलती, खुशबू यानी सुगंध, परिवर्तन यानी बदलाव, स्वभाव यानी आदत। लहरों से यदि बात करें तो नहीं मिलेगा कभी किनारा, अच्छा हो अपने हाथों से मड डाले हम सागर सारा। फर्क मिटाना होगा अब तो साहसपूर्वक धूप छाँव में, फिर कैसी होली दीपावली प्रतिदिन हो त्यौहार हमारा। शहर न कोई मौज मनाए, गांव न हो कोई बंजारा, आग न ठंडी होने पाए साथी सपनों के अलाव में। पहले जो इसमें शब्दार्थ दिए हुए हैं उनका हम अर्थ देखते हैं। सागर का अर्थ होता है समुद्र, फर्क का अर्थ होता है अंतर, साहसपूर्वक यानी बहादुरी से, बंजारा यानी जिसका कोई भी घर ना हो, जिसका कोई घर ना हो और वह एक जगह से दूसरी जगह घूमता फिरता हो और घूमकर घूम फिर कर ही अपना जीवन यापन करता हो, जो निश्चित एक घर बनाकर नहीं रहता उसे बोलते हैं बंजारा। अलाव यानी तापने के लिए जलाई जाने वाली आग। सर्दियों में सर्दी से बचने के लिए जब हम ताप के पास में जाते हैं तो आग के पास में जाने पर जो लकड़ी वहाँ पर जलाई जाती है, जो आग हमें प्राप्त होती है उसे ही हम अलाव कहते हैं।
लहरों से यदि बात करें तो नहीं मिलेगा कभी किनारा, अच्छा हो अपने हाथों से मत डाले हमें सागर सारा। यहाँ पर जो कवयित्री हैं वो हमें यह बता रही हैं कि लहरों से, यहाँ पर लहरों का अर्थ है हमारे जीवन में आने वाली जो भी परेशानियाँ हैं, जो भी कठिनाइयाँ हैं, उन्हें ही यहाँ पर लहरें कहा गया है। क्योंकि आ, हम देखते हैं कि समुद्र में जो नाविक होता है वह उन लहरों को देखकर भी, उसे पता है कि लहरें बहुत बड़ी है, उन लहरों को देखकर भी वह नाव को ले जाता है और अपने लक्ष्य तक पहुंचाता है। अगर वही नाविक उन लहरों से डरकर अपनी नाव को एक किनारे पर ही स्थित रखे, किनारे पर ही रहने दे, तो उसे कभी भी अपना लक्ष्य प्राप्त नहीं होगा। उसी प्रकार जो ये लहरें हैं, यहाँ पर लहरों से अर्थ जीवन में आने वाली परेशानियों से लिया गया है कि अगर जीवन में हम आने वाली परेशानियों से घबरा जाएंगे तो हमें कभी भी किनारा प्राप्त नहीं होगा, अर्थात हमें अपने जो अपना जो लक्ष्य है, अपनी जो सफलता है, वह कभी भी नहीं मिल पाएगी। अच्छा हो अपने हाथों से मत डाले हम सागरी सारा। उन लहरों से बात नहीं करके, उन लहरों के बारे में ना सोच करके, उन परेशानियों के बारे में ना सोच करके, अगर हम अपने हाथों में ही विश्वास रखें, अपने अपना जो परिश्रम है, अपनी जो मेहनत है, उसी पर अगर हम पूरा विश्वास रखें तो हमें सफलता ज़रूर प्राप्त होगी। जो समुद्र है उस पूरे को हम पार कर लेंगे, अर्थात हम सफलता प्राप्त कर लेंगे। तो हमें कभी भी जीवन में आने वाली जो परेशानियां हैं, कठिनाइयां हैं, उनसे नहीं घबराना चाहिए, उनके बारे में नहीं सोचना चाहिए और हमें अपने आत्मविश्वास पर, अपने हाथों पर, अर्थात अपनी मेहनत पर पूरा विश्वास रखना चाहिए। अगर हम अपनी मेहनत पर पूरा विश्वास रखेंगे तभी हम उस सागर को पार कर लेंगे, अर्थात इस संसार में सफलता को प्राप्त कर लेंगे। तो कवयित्री हमें यह कहना चाहती है कि लहरों से कभी भी जो परेशानियां हैं उनसे कभी भी जीवन में हमें नहीं घबराना चाहिए और कभी भी अगर हम परेशानियों से घबराएंगे तो हमें कभी भी किनारा प्राप्त नहीं होगा, अर्थात हमें सफलता नहीं मिलेगी। और हमें अप, हमेशा अपने हाथों पर, अपने परिश्रम पर, अपनी मेहनत पर विश्वास करना चाहिए, जिसके कारण हम इस समुद्र रूपी जो सफलता है उसको ज़रूर ही प्राप्त कर लेंगे। आगे हैं, फर्क मिटाना होगा अब तो साहसपूर्वक धूप छाँव में, फिर कैसी होली दिवाली प्रतिदिन हो त्यौहार हमारा। फर्क का अर्थ होता है अंतर, साहसपूर्वक यानी बहादुरी, बहादुरी पूर्वक, बंजारा यानी अभी हमने देखा था जिसका कोई भी घर नहीं होता है। फर्क मिटाना होगा अर्थात अंतर मिटाना होगा। कवयित्री हमें इसके माध्यम से यह समझा रही है कि जो हमारा जीवन है उस जीवन में परिवर्तन खुद को ही लाना होगा। हमारे जीवन में परिवर्तन खुद को ही लाना होगा। हमें अपने जीवन में जो धूप अर्थात दुख, छाँव अर्थात परे सुख शांति, हमारे जीवन में दुख परेशानियाँ अर्थात छाँव सुख शांति में जो भी अंतर है उसे स्वयं को ही मेहनत करके हमें मिटाना होगा। यहाँ पर धूप का अर्थ दुख से लिया गया है और छाँव का अर्थ सुख शांति से लिया गया है। धूप में यानी दुख में और सुख में जो भी अंतर है वो अंतर हमें अब खुद को मेहनत करके ही मिटाना होगा। खुद की मेहनत से, खुद के परिश्रम से ही हम उस अंतर को मिटा पाएंगे। और फिर उसके लिए कोई विशेष त्यौहार या फिर कोई विशेष दिन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हम उस परेशानियों को मिटा देंगे और अपनी मेहनत पर पूरा भरोसा रखेंगे तो जो हमारा प्रत्येक दिन है, जो प्रत्येक पल है, वही त्यौहार होगा। और प्रत्येक दिन हम एक विशेष त्यौहार की तरह, होली दीपावली की तरह मना पाएंगे। तो कवित्री हमें यह समझाने समझाना चाहती है कि हमें अपने जीवन में कुछ परिवर्तन लाना है तो वो हमें खुद को ही लाना होगा। सुख और दुख के बीच में जो परिवर्तन, जो अंतर है, उस अंतर को हमें अपने साहसपूर्वक कार्यों से ही मिटाना होगा। और ज्यों ही सुख और दुख का अंतर मिट जाएगा तो प्रत्येक दिन एक त्यौहार की तरह हमें विशेष लगेगा। और प्रत्येक सफलता प्राप्त करने के बाद में जो प्रत्येक दिन है वो एक विशेष दिन के रूप में लगने लग जाता है। शहर न कोई मौज मनाए, गांव न हो कोई बंजारा, आग न ठंडी होने पाए, साथी सपनों के अलाव में। यहाँ पर जो कवयित्री हैं इंदिरा परिमा परमार, वो हमें ये कहना चाहती है कि साहस और परिश्रम, साहस और परिश्रम दो ऐसी जीवनदायिनी शक्तियाँ हैं जिनके बल पर कठिन से कठिन लक्ष्य को भी हम प्राप्त कर सकते हैं। हमारे जीवन में साहस और परिश्रम, साहस का अर्थ होता है कि कितनी भी परेशानियां आए हम उनके आगे कभी भी हार न माने, वो हो गया साहस। परिश्रम होता है लगातार मेहनत करते रहना। हमारे जीवन में साहस और परिश्रम ये दो ही ऐसी जीवन प्रदान करने वाली शक्तियाँ होती है जिनके बल पर हम कठिन से कठिन लक्ष्य को भी प्राप्त कर सकते हैं। चाहे कोई शहर में रहने वाला हो तथा चाहे कोई गांव में रहने वाला हो, शहर का वासी हो चाहे कोई गांव में रहने वाला हो या फिर कोई बंजारा हो जिसका कोई भी स्थान नहीं हो, जो ऐसे ही घूमता फिरता हो, जिसका कोई भी निवास स्थान ना हो।
उसे कभी भी अपने अंदर लक्ष्य को प्राप्त करने वाली जो आग है, जो तपन है, उसको कभी भी ठंडी नहीं होने देना है। क्योंकि अगर उस लक्ष्य को प्राप्त करने वाली जो तपन है, जो आग है, वो अगर ठंडी हो जाएगी तो हम कभी भी लक्ष्य को प्राप्ति नहीं कर पाएंगे। सपनों के इस अलाव को निरंतर जारी रखना हमारे सपनों को पूरा करने के लिए बहुत ज़रूरी है। जो संघर्ष, जो इच्छा शक्ति हम अपने सप सपनों को पूरा करने के लिए हमें चाहिए, अगर हमारे अंदर वो है तो हम अपने सपनों को पूरा कर पाएंगे। उस संघर्ष को अगर हम निरंतर जारी रखेंगे तो ही हम आगे बढ़ पाएंगे और जो हमारा लक्ष्य है, जो हमारे सपने हैं, उन्हें हम पूरा कर पाएंगे। तो चाहे कोई शहर का वासी हो, चाहे कोई गांव में रहने वाला हो, या फिर जिसका कोई भी स्थान ना हो, कोई बंजारा हो, उसे अपने अंदर लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जो संघर्ष है, जो आग है, उसे कभी भी कम नहीं होने देना है। क्योंकि सपनों को प्राप्त करने के लिए हमारे अंदर एक इच्छा शक्ति होना बहुत ही ज़रूरी है। उसी इच्छा शक्ति के कारण हम अपने सपनों को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, ये पढ़ी हमें हमने अपनी कविता और इसमें उच्चारण अभ्यास है, कुछ कठिन शब्द हैं उनका उच्चारण दिया हुआ है। खुशबू, परिवर्तन, साहसपूर्वक, त्योहार और बंजारा। ठीक है बच्चों, ये पढ़ी हमने अपनी कविता और आगे का जो अध्याय है वो हम पढ़ेंगे कल।